नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं hastrekha का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। देखिएगा, सबसे पहले देखें तो आपकी जो ये मस्तिष्क की रेखा है इस तरह से आ रही है और यहाँ पे इस प्रकार से दिखाई दे रहा है और चंद्रमा का इस पे बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। तो इसका मतलब है कि इस अवस्था में आप आजकल प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाला व्यक्तित्व लिए हुए हैं, बहुत ज़्यादा सोचती रहती हैं। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबी रहती हैं और आपका जो मन है ना वो भी एकाग्रचित कम हो पा रहा है। लेकिन ये रेखा ये भी इंगित कर रही है कि जीवन में आप श्रेष्ठ सफलता, ऊंचे दर्जे की सफलता पाएंगी, हासिल करेंगी ही करेंगी, लेकिन कल्पनाएं जीवन में बहुत ज़्यादा आपकी रहेंगी। ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरा अगर देखें यहाँ पे तो जो आपकी जीवन और मस्तिष्क की लकीर है उसके बीच में जहाँ से ये इनका उद्गम स्थान है, ये गैप दिखाई दे रहा है। इसका मतलब है कि आप अपने जीवन काल में स्वतंत्र विचारधारा की जातिका रहेंगी, अपने मन की मालकिन रहेंगी, मन मर्जी की मालकिन रहेंगी। किसी के कंट्रोल में, किसी की आधिपत्य में आप बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाएंगे, लेकिन आपके अंदर मैनेजमेंट की ताकत बहुत अच्छी रहेगी और जीवन में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको एक बेहतरीन तरीके से आप निभा सकती हैं। कहीं पे आप मार खा सकती हैं तो एक ही चीज़ है आपका ओवर कॉन्फिडेंस, क्योंकि मंगल का सीधा इस पे प्रभाव पड़ रहा है। तो कभी भी ओवर कॉन्फिडेंस में आकर कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात है कि थोड़ा सा जो है जल्दबाजी मत दिखाइएगा, उतावलेपन में बड़ा काम मत कीजिएगा, भावनाओं के वशीभूत होकर बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। चीज़ों का एनालिसिस करके, चीज़ों को भली बात देख करके तभी किसी चीज़ में आगे बढ़िएगा तो आपके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। बाकी ग्रह नक्षत्र आपके बेहतरीन हैं, बड़े सुंदर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। एक चीज़ देखिएगा बहुत अच्छी, बहुत ही कम हाथों में ऐसी लकीरें देखने को मिलती है। ये आपका शुक्र का पर्वत है और ये आपका सूर्य का पर्वत है।
यहाँ पे देखेंगे तो एक रेखा ये निकल करके सीधा सूर्य पे आ रही है, शुक्र की रेखा सूर्य पे आ रही है। ये बहुत अच्छी, ये दिखाती है अगर आप राजनीति में जाएंगे तो बहुत बड़े लेवल की सफलता हासिल करेंगे। आप विदेश से एक्सपोर्ट इंपोर्ट से बड़ा धन कमाएंगे और जीवन में कुछ भी करें आप इन चीज़ों में, आप करोड़ों में कमाई आपकी होगी ही होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यहाँ पे सूर्य में एक चीज़ हो गई है जो ये आपको विपरीत फल दे रही है। इसका फल तो ये होना चाहिए था जो मैंने कहा, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो ये इस प्रकार से बुध की ओर चली गई है। ठीक, अब इसके फल पूरी तरह से विपरीत हो गए हैं। इसका क्या मतलब हो गया है आप कि आप अपने जीवन काल में लगातार उलझे हुए हैं। सम्मान तो आता है लेकिन परेशानियां भी साथ-साथ आ जाती हैं। ऐसा लगता है कि मानो आपकी परेशानियां जैसे ख़त्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव जैसे ख़त्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रहे हैं। और जब ये चीज़ घटित होती है ना, तो व्यक्ति की आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा गिर जाती है। उसमें से भी अगर जो है हथेली में इस प्रकार से एक प्रकार का नेगेटिव ऊर्जा का संचरण हो जाए तो सबसे पहले इसका प्रभाव पड़ता है आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे। जीवन में बहुत ज़्यादा उलझनें आनी शुरू हो जाती हैं। कई बार तो लगता है जीवन पूरी तरह से उलझन में चला गया है। फिर व्यक्ति के अंदर कन्फ्यूजन है, दुविधा है, ठीक है ना, ये चीज़ें हावी हो जाती हैं और जो व्यक्ति की निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। ऐसे में व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है कि वास्तव में यार क्या करना चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश करता है। और अभी दो वर्षों तक ये अपने स्वास्थ्य को लेके, अपने आरोग्य को लेके और अपने तंदुरुस्ती को लेके आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। योगा योगा इत्यादि करें, खाने पीने में बहुत ज़्यादा मिर्च मसाला न खाएं, ठीक है ना, कोई गैस बनाने वाली चीज़ें न खाएं, जैसे चाय है, कॉफ़ी है, कोल्ड ड्रिंक है, इन चीज़ों को जितना परे रख सकते हैं रखें, ठीक है ना। और कोई ऐसा खाना ना खाएं जो बहुत ज़्यादा हजम ना होता हो या गैस इत्यादि बनाता हो, तो इन चीज़ों का परहेज करें। और बाहर का खाना ना खाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ज़्यादातर सात्विक खाने की ओर आए तो आपको लाभ होगा।
ठीक है ना, स्वास्थ्य में आपको परेशानी नहीं होगी। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है सबसे बड़ा आपका आर्थिक रूप से। ये आर्थिक रूप से आपको कंगाली की ओर ले जाता है, बीमार अवस्था में ले जाता है, दरिद्रता की ओर धकेलता है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे, खासकर आपका जो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता है, आपका जो परिवार का रिश्ता है और आपका जो कुटुंब का रिश्ता है, इनका जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करता है। और पांचवां और सबसे बड़ा प्रभाव इसका पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे और आपकी प्रोग्रेस पे। जो आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, वो सफलता का स्तर आपका माइनस की तरफ जाता है। तो जो जीवन की नींव है ये उसकी जड़ों को खोखला करता है और फिर आपके समृद्ध जीवन को पूरी तरह से उसमें, उस गर्त में समाहित करने का कार्य करता है और जीवन के महत्व को महत्वविहीन कराने का ये कार्य करता है। अब इसके लिए क्या करेंगे? इसके लिए करना तो कुछ है ना, देखिएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा, आपके जीवन में पूरी तरह से परिवर्तन हो जाएगा अगर आप ये करेंगे और चमत्कारिक ढंग से आपका जीवन बदलेगा। और यकीन मानिएगा, अगर आपने कर लिया मन से, ये विधि है वैज्ञानिक, ये कोई मंत्र नहीं है, कोई तंत्र नहीं है, कैसी भी स्थिति में आप कर सकते हैं इसको, ठीक है ना। मैं दूँगा, विधिवत तरीके से करेंगे। और कुछ दिनों की कुछ प्रक्रियाएँ हैं, कुछ तीन महीने की प्रक्रियाएँ हैं। क्या दूँगा मैं? एक वनस्पति स्नान आपको दे रहा हूँ कुछ दिन की, उसको विधिवत तरीके से करना। और कुछ ऐसी क्रियाएँ हैं, उसकी सहयोगी क्रियाएँ स्नान की ही, उनको मैं दे दूँगा, यहाँ पे नहीं कह रहा हूँ मैं, वो थोड़ा गुप्त होती हैं, तो ऑडियो के माध्यम से या लिख करके मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है ना। एक मैं इस चीज़ को, जो ये रेखा है करोड़ों में धन देने वाले और विपरीत प्रभाव आपको दे रही है, दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है ना। और एक मैं आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूँ, एक प्रकार का प्राणायाम है, एक प्रकार का योगा है, एक प्रकार का मेडिटेशन है, लेकिन इन चीज़ों से पूरी तरह से आपका जीवन बदलेगा ही बदलेगा, इसमें 0.1% भी किंतु परंतु नहीं है, ठीक है। तो ये जरूर आप करके देखिएगा, निश्चित ही आपको लाभ होगा, ठीक। अब हम चलते हैं थोड़ा सा आपके सवालों पे। देखिएगा, आपने लिखा है मेरी ज़िंदगी में पैसों की समस्या कब तक रहेगी।
जैसे मैं पैसों की समस्या किसी और ग्रह के कारण नहीं है, एक तो सूर्य जो है कहीं ना कहीं जो है दूषित हो गया है। तो सूर्य जब दूषित होती है तो हमारे काम 99 परसेंट तक तो बन जाते हैं, लेकिन 100 परसेंट नहीं पहुँच पाते हैं। जिस प्रकार से हमें मान सम्मान मिलना चाहिए, जिस प्रकार से हमें यश मिलना चाहिए, जिस प्रकार से हमारे कामों में जो है एक सफलता मिलनी चाहिए और हमारे धन की जो स्थिति बेहतरीन होनी चाहिए वो नहीं हो पाती है, उस पर रोक लग जाती है और व्यक्ति आर्थिक रूप से कमज़ोर होता है, बीमार अवस्था में आता है और दरिद्रता की ओर आ जाता है। तो इसके लिए आपको मैं उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें। अगर वो उपाय करते हैं तो ठीक अपने को आप दो साल के बाद देखेंगे तो आप आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और यहाँ तक कि आपका जो करियर और धन का मामला है उसमें आप पूरी तरह से स्टेबल हो जाएंगे, स्टेबिलिटी आएगी। अब इसके लिए एक छोटी सी मैं महालक्ष्मी ऐश्वर्य लक्ष्मी का एक उपाय दे रहा हूँ रात्रि के समय का। आपको ही करना है, जो उपाय दे रहा हूँ वही करिएगा, ठीक है ना। ये जाप है, लेकिन ये प्रमाणिक है। मेरे पास जो फीडबैक मिले हैं उसके अनुसार जो है मैंने इसको बहुत अच्छा पाया है, तो वही दे रहा हूँ आपको, ठीक है ना, जरूर करिएगा। और दो वर्षों के बाद अपने जीवन को किस स्तर पे है खुद देखिएगा। दूसरा सवाल आप पूछते हैं आगे क्या कुछ अच्छा या बुरा होगा, वो मैं आपके हथेली की विश्लेषण करके बता रहा हूँ। मुझे सरकारी नौकरी मिलेगी या नहीं, तीसरा प्रश्न आप कहते हैं। अब देखिएगा, सरकार का कारक कौन है? सूर्य है। आपकी ग्रह नक्षत्रों के अनुसार सरकारी नौकरी मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन यहाँ पे सूर्य जो है दिलवा ही नहीं रहा है। सूर्य ऊर्जा उस प्रकार की प्रोवाइड नहीं कर रहा है। जो एनर्जी है इसकी, वो एनर्जी आप ले नहीं पा रहे हैं। तो देखिएगा, इस जीवन में जो कुछ भी चीज़ें हैं ये एनर्जी से चलती हैं, बिना एनर्जी का कुछ भी नहीं चलता है, ठीक है ना। तो सूर्य की जो सरकारी नौकरी प्राप्त करने की, राजयोग की जो एनर्जी है, उसको आप अपने अंदर नहीं ले पा रहे हैं। देखिएगा, योग बना हुआ है। सबसे पहले योग में आता है हथेली की आकृति। अब यहाँ पे देखेंगे आपकी हथेली की आर्थिक आकृति एकदम उच्च कोटि की है, रिसर्च वाली है, शोध वाली है, अनुसंधान वाली है, दार्शनिक है, ठीक है ना। तो एक योग तो ये बन रहा है। उसमें से भी आप देखेंगे तो आपकी जो मस्तिष्क रेखा है ये क्रिएटिविटी को दिखाता है, ये बौद्धिक स्तर को उत्तम अवस्था में ले जाता है। इसके अलावा तीसरा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे धन कमाने की ललक और ये इसके पहले पूर्व तक बैठा रहा है। दो चीज़ें होती हैं, अपने बलबूते आप जीवन में सफलता की प्राप्ति करने वाले इंसानों में एक हैं।
आपका कम्युनिकेशन स्किल्स के कारण सफलता है, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा, ये निश्चित है, और बड़े अधिकारी लेवल का व्यक्तित्व रहेगा, ये बन रहा है। सिर्फ यहाँ पे चीजें हैं, अगर जो उपाय मैं दे रहा हूँ कर लो, सूर्य ठीक होता है तो दो साल के बाद या दो साल के अंदर, वैसे बाद का ज़्यादा दिखाई दे रहा है, हंड्रेड परसेंट आपको सरकारी नौकरी मिलेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पे ही चीज़ों में कामयाबी मिलेगी। चौथा, आगे क्या होने वाला है और जो कुछ आपको सही और ठीक लगे कृपया मुझे सारी जानकारी देंगे। बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। ये पूरी तरह से झुक रखी है इस उंगली की तरफ, भाग्य स्थान की उंगली। जीवन में एक चीज हमेशा रहेगी, आप कामयाबी तो पाएँगे, लेकिन इसकी वजह से बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद ही आपको चीज़ों में सफलता मिलेगी। कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको करना ही पड़ेगा जीवन में। यश पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा रहेगी, अपने कार्यों में फैलाव पाने की बहुत ज़्यादा इच्छा रहेगी। ये अच्छा है, सूर्य के नैसर्गिक गुण ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो ये दोनों उंगलियाँ लगभग बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी हैं। धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान आप अपने जीवन काल के लिए बहुत ज़रूरी मानते हैं और जीवन का मुख्य लक्ष्य भी यही बना रहेगा। ये आपकी हथेली यहाँ पे स्पष्ट रूप से कह रही है। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं जो है देवगुरु बृहस्पति की तरफ देख रहा है। आगे चलकर मैं निश्चित तौर पे देख सकता हूँ कि सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व रहेगा। आप अपनी नॉलेज को गेन करेंगी, बुद्धिमान लोगों की श्रेणी में आएगी, आपका तेज बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। इसके लिए मैं एक स्नान की प्रक्रिया भी दे रहा हूँ जो आपके ऑरा को स्ट्रॉन्ग करें, आपके आभा मंडल को बेहतरीन करें और आपके अंदर आकर्षण, आकर्षण की क्षमता दे। इससे क्या होगा कि चीज़ें सरलता से आपके जीवन में आएँगी और सौभाग्य में वृद्धि होगी।
हृदय से प्रेम करेंगे, जिसको भी प्रेम करेंगे, दिखावा नहीं करेंगे। अंत तक निभाने वाला व्यक्तित्व रहेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा स्वाभिमानी रहेंगे। स्वाभिमान में कई बार अभिमान का पुट भी आएगा, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। पूर्णतः विश्वासी रहेंगी, विश्वास किया जा सकता है ऐसा व्यक्तित्व रहेगा और निर्मल हृदय के व्यक्ति होंगे। आपको मान, पद, प्रतिष्ठा, ऊंचे पद की प्राप्ति होगी, इसमें कोई शंका नहीं दिखाई दे रही है। ठीक है ना? जीवन में ये निश्चित तौर पे आपका होगा। दूसरा, जन्म स्थान से दूर उन्नति है। जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी उन्नति नहीं है। जीवन का प्रारंभिक दौर थोड़ा सा उतार चढ़ाव का रहेगा, कई बार संघर्ष रहेगा, कई बार अस्थिरता का सामना भी करेंगे। लेकिन दो वर्षों के बाद अगर आप देखते हैं, वैसे तो यहाँ पे एक वर्ष के बाद ही चीज़ें बेहतरीन होती हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन दो वर्ष लगा लेते हैं, दो वर्षों के बाद देखें तो आपकी जीवन में बड़े परिवर्तन दिखाई दे रहे हैं और ये परिवर्तन लगातार चलेंगे। ठीक है ना? यहाँ पे देखेंगे तो चंद्रमा से निकल करके ये रेखा परिपूर्ण हो रही है। ये रेखा बयालीसवें वर्ष तक बहुत ज़्यादा संघर्ष कराती है, बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देती है, बहुत ज़्यादा अस्थिरता देती है और धन के मामले में बड़ी परेशानियां खड़ी करती है। लेकिन बयालीस से पैंतालीस के बीच में व्यक्ति का भाग्योदय को दिखाती है, भाग्य उदय हो जाता है, सौभाग्य की प्राप्ति हो जाती है। यहाँ पे एक चीज दिखाई दे रही है, देखिएगा थर्टी एट ईयर से आपके जीवन में परिवर्तन दिखाई दे रहा है। उनचालीसवें वर्ष में इसमें और वृद्धि हो रही है। चालीसवें वर्ष में आते आते आपका जो करियर का मामला है, जो धन का मामला है, ये पूरी तरह से अस्थायित्व की ओर जाता हुआ दिखाई दे रहा है। इकतालीसवें वर्ष में अगर आप चाहें नौकरी लगने के बाद या आप व्यापार ही करना चाहें तो ऐसी स्थिति आ रही है कि प्रत्येक दिन आपके पास धन आएगा। प्रत्येक दिन धन की स्थिति आपकी हथेली में है, ये रेखा है। प्रत्येक दिन इकतालीस से वर्षों से प्रत्येक दिन पैसा आपके हाथ में आएगा। कितना आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार आएगा, लेकिन प्रत्येक दिन आएगा। अगर आपके गाड़ी का सोच रहे हैं लेकिन बड़ी लंबे समय से गाड़ी का लाभ नहीं मिल पा रहा है, सुख नहीं मिल पा रहा है, तो इकतालीस से और पैंतालीस के बीच में आपको हंड्रेड परसेंट अपनी चार पहिया वाली गाड़ी का सुख मिल जाएगा। लंबे समय से आप सोच रहे हैं कि मुझे अपने घर का सुख नहीं मिल पाया है, बड़ी कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमेशा फेल हो रहे हैं, तो 41 से और 45 के बीच में या तो घर बनकर तैयार हो जाएगा या आप उसकी नींव रख लेंगे। अगर लंबे समय से आपके अंदर एक दबी हुई इच्छा है कि अपना छोटा मोटा ही सही लेकिन कोई व्यापार हो, कोई बिजनेस हो, जिससे हमारी आर्थिक स्थिति बेहतरीन हो, हमारा जीवन एक उच्चतम स्तर का हो जाए, लेकिन नहीं हो पा रहा है, तो 41 से और 45 वर्ष के बीच में आप अपना बिजनेस खड़ा ही नहीं करेंगे, उसको उसका विस्तार भी करेंगे, उसका फैलाव भी करेंगे और एक ब्रांड बनकर आप उभर भी जाएंगे, ये निश्चित है। ठीक है ना, ये दिखाई दे रहा है। अगर व्यापार खड़ा ही नहीं किया, अगर व्यापार खड़ा कर रखा है लेकिन उसका विस्तार नहीं कर पा रहे हैं, फैलाव नहीं कर पा रहे हैं, एक ब्रांड नहीं बना पा रहे हैं, तो 41 से 45 के बीच में ये चीज़ें बहुत अच्छा योग लेके आ रही हैं। मानी अगर मैं कहूँ तो 41 से लेके 45 के बीच में एक गोल्डन पीरियड आपके साथ है। जितना भुना सकते हैं भुनाइएगा। 45वें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय की स्थिति आ रही है, सौभाग्य की पूरी प्राप्ति यहाँ पे दिखाई दे रही है। जीवन में आधुनिक तरीके से जो प्रारंभिक आपने झेला है ना, वो सब भूल जाएंगे आप, और जो आपको चीज़ें प्राप्त होंगी ना, वो वर्णन नहीं किया जा सकता है। तो अपने इष्ट की पूरी शरणागति जाइएगा, आपको बड़ा लाभ होगा। ये आपको आगे चलकर बहुत बड़ा पद दिलाएगा। विशेषतर अगर आप वाणिज्य के क्षेत्र में जा रहे हैं, शिक्षा के क्षेत्र में जा रहे हैं, और या तो हम मेडिकल के क्षेत्र में जा रहे हैं या मैनेजमेंट के क्षेत्र में जा रहे हैं, तो ये चीज़ आपको बड़ा पद दिलाएगी। ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम देखेंगे, पहली रेखा भी बहुत अच्छी दिखाई दे रही है। ये स्वास्थ्य की रेखा है, आरोग्य की रेखा है, तंदुरुस्ती की रेखा है। जीवन में चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का हो या तंदुरुस्ती का हो, ये फिट रखेगी। इसके मामले में आगे चलकर आप सौभाग्यशाली रहेंगे। दूसरी रेखा, ये रेखा है आपकी जो है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। ये रेखा आपकी भाग्य रेखा से संबंध रखती है। जीवन काल के 41 ईयर से ये दोनों रेखाएं एक बेहतरीन स्थिति में आ रही हैं। जहां संपत्ति का लाभ बेहतरीन दे रही हैं, वहां धन लाभ भी जबरदस्त देती हुई दिखाई दे रही है।
तीसरी रेखा है आपकी सुख की रेखा। देखिए, जीवन में स्वास्थ्य है, धन है और सुख यदि ना हो तो कोई फायदा नहीं होता है। लेकिन आपके जीवन में ये तीसरी रेखा आ गई है मणिबंध पे, केतु पर्वत पे। तो ये रेखा कह रही है आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का जो सुख है वो मिलेगा ही मिलेगा, ये निश्चित है, इसमें कोई दो राय नहीं है, इसने मिलना ही है। ठीक, मणिबंध में तीन लकीरें हैं। बहुत कम लोगों की हथेली में मणिबंध में, खासकर महिलाओं के वाम हस्त में बहुत कम की तीन लकीरें होती हैं। इसका मतलब है पूर्व जन्म में आपने बहुत उच्च और बहुत पुण्य कर्म किए हैं, जिसकी वजह से आपने पुनः मनुष्य जीवन में जन्म लिया है। चौरासी लाख योनियों में नहीं भटके हैं, मनुष्य जीवन में आपने पुनः जन्म लिया है उस पुण्य कर्मों के कारण, उस पुण्य के कारण, उस प्रारब्ध के कारण। और वो भी एक लक्ष्मी रूपा में, प्रकृति रूपा में आपका जन्म हुआ है। आप पुरुष भी तो हो सकती थी, लेकिन आप मातृ रूप में, आप लक्ष्मी रूप में, प्रकृति रूप में ही क्यों आई, सर्जनकर्ता के रूप में ही क्यों आई? क्योंकि पुण्य कर्मों की वजह से। इसके कारण आपको जीवन में चालीस के बाद बहुत अच्छी नॉलेज आएगी और बड़े रूप में एक बेहतरीन धन भी आप प्राप्त करेंगे और सौभाग्य की भी आपको प्राप्ति होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक, यहाँ पे अगर देखेंगे वर्टिकल रेखाएँ हैं, क्या बता रही हैं? कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं, और यही क्वालिटी आपको जीवन में बड़े लेवल पे पहुंचाएगी। थोड़ा देखेंगे तो मणिबंध की तरफ झुक रहा है, घूमने फिरने की बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगी और ये शौक भी आपका पूरा होगा। निम्न मंगल अभी देखें तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, उलझन है और दुविधा दे रहा है और जो निर्णय लेने की ताकत है उसको छीण कर रहा है, सही से डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, वास्तव में करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। ठीक है ना, इसमें मैं सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसमें इसका उपाय दूँगा, जरूर करें। यहाँ पे देखेंगे तो पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति आपका बेहतरीन अवस्था में है, सुंदर है, ये जगह उभरी हुई है, बेहतरीन मनी एक श्रेष्ठ जाति का है। जीवन में आगे चलकर स्वयं उन्नति तो करेंगी ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगी, सहयोगी बन के रहेंगी, स्वाभिमानी होंगी, अच्छी खासी नॉलेज गेन करेंगी, न्यायप्रिय व्यक्तित्व रहेगा और सबसे बड़ी बात है अपनी बातों का निर्वहन करने वाला व्यक्तित्व रहेगा, परोपकार की भावना रहेगी, धार्मिक भावनाएँ बड़ी मात्रा में देखने को मिल रही हैं।
आत्मज्ञानी भी होंगी, विद्वान भी होंगी, अपार मान सम्मान भी मिलेगा, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। खास करके शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में यदि काम कर रही हैं या काम करने की सोच रही हैं तो बड़ी कामयाबी आपको हासिल होगी। शनि आपका बहुत ही अच्छा है। कर्म जितना ज़्यादा करेंगे उतनी ज़्यादा फायदा होगा। सूर्य का मैं उपाय दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो आपका अगर बुध देखें तो बुध भी बहुत अच्छा है, वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी। चंद्रमा हल्का कमजोर है, कई बार मन खराब रहता है, मानसिक परेशानियां कई बार ये दे देता है। जो पढ़ाई लिखाई की है उसको सही से मार्केट में नहीं उतार पा रहे हैं। तन, मन और धन तीनों चीज़ों पर ये प्रभाव डाल रहा है। तो इसका मैं आपको उपाय दूंगा। ये दोनों मंगल से मिली हुई हैं, तो ये वैसे कंस्ट्रक्शन में लाभ दिलाता है, लेकिन यहाँ पे दोनों की ऊर्जा साथ में है तो कहीं ना कहीं मंगल का भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। देखिएगा, जब मंगल इस प्रकार से उच्च का आ जाता है ना, तो कई बार मैंने देखा पैंतीसवें वर्ष से लेके और सैंतीस अड़तीस वर्ष तक व्यक्ति के जीवन में थोड़ा परेशानियां आ जाती हैं, उसके बाद पुनः ठीक हो जाता है। तो अगर देखा जाए तो एक उच्च कोटि की हथेली है, लाभ देने वाली हथेली है और आने वाला समय आपका है। तो अपने लिए खुद काम करिएगा, उन एनर्जी को अपने काम पे लगा लीजिएगा और प्रकृति के साथ अपने तत्वों को जोड़ लीजिएगा। यकीन मानिएगा आपके जीवन में चरम सुख का भोग आप प्राप्त करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।